जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आज की इस नए लेक्चर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, हम आपके लिए आज की जो क्लास लेकर के आए हैं, ये है आपकी Day 6। आज आपका छठवां दिन है जो कि हम आप लोगों की रिवीजन सीरीज चला रहे हैं। इससे पहले मैंने 5 लेक्चर्स दिए हैं जिसमें आपके आगे से जितने भी चैप्टर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वे सारे के सारे कवर करते हुए चल रहे हैं, जो कि आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए, बिना किसी देरी के हम आज के प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले मैं आपसे एक बार फिर से निवेदन करूंगा कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने इस वीडियो को सभी दोस्तों के पास में शेयर कीजिए, जिससे आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं वो भी देख सकें। देखिए, एग्जाम आपका आ चुका है, 31 अगस्त से आपका एग्जाम स्टार्ट है। तो इस बार क्या है कि आप लोगों को बहुत ही अच्छे से एग्जाम को करना है और आपको गवर्नमेंट सीट अपनी एक बुक ही कर लेनी है। चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। और देखिए, आज का तो आपका पहला क्वेश्चन है, Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2012 में यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और जो क्वेश्चन आपका है, देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि क्वेश्चन आपसे हर वर्ष जो भी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं वही सारे क्वेश्चन ही लिए जा रहे हैं, या फिर आपके लिए जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने की संभावना होती है वो लिए जा रहे हैं। देखिए, आपको बता दिया था कि एग्जाम वाले भैया पर आपको एक चैनल है, इसी पे आपको मिल जाएगा। तो उस पर आपको पूरा पूरा जो है इन्फॉर्मेशन दिया जाता है। आप लोग अगर नहीं उसे सब्सक्राइब किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा एग्जाम वाले भैया चैनल को, क्योंकि उस पर आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी जा रही है इस टाइम की क्या-क्या न्यूज़ है आपके एंट्रेंस एग्जाम को लेकर के। और आपको उस पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो देने वाले हैं कि आपको कौन-कौन सा चैप्टर इन दिनों पढ़ना है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो चैप्टर भी आपको हम देने वाले हैं। चलिए हम क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं बिना किसी देरी के। देखिए, क्वेश्चन आपका क्या है। सबसे पहला, यदि दो संख्याओं का योगफल एवं उनके अंतर के मध्य अनुपात दिया हुआ है बीस अनुपात नौ, दोनों संख्याओं के बीच का अनुपात क्या होगा हमें फाइंड करना है। देखिए, अगर हम मान लें कि दो संख्या है, पहली संख्या यक्स हो गई और दूसरी संख्या आपकी वाई हो गई, तो फर्स्ट और सेकंड आपका क्या है, पहला एक्स है, दूसरा आपका वाई है, मान लेते हैं। क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि उनके योगफल एवं उनके अंतर के मध्य अनुपात दिया गया है। तो योगफल का मतलब दोनों का योगफल क्या हुआ, एक्स प्लस वाई हो गया, और अनुपात किसका, इनके योगफल का और इनके अंतर का, मतलब एक्स अनुपात, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई का अनुपात आपको क्या दिया है, बीस अनुपात नौ दिया हुआ है, बीस अनुपात नौ दिया हुआ है। तो हम क्या करते हैं, इसे सॉल्व करते हैं। चलिए सॉल्व कैसे करेंगे देखिएगा, सॉल्व कैसे करेंगे वो देखिएगा, बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो क्या कह रहा था कि x plus y, x plus y upon में एक्स माइनस वाई, अनुपात का मतलब क्या होता है, अपान होता है, ये बराबर में दिया है बीस बटे नौ के। हम इसे सॉल्व कैसे करेंगे, हम क्या करते हैं, इसमें लगाते हैं योगांतर विधि। योगांतर विधि आपको पता होगा क्या होता है। योगांतर विधि होता है कि हर हर प्लस अंश सॉरी अंश प्लस हर हो जाएगा, अंश प्लस हर हो जाएगा और अपॉन में हो जाता है अंश माइनस हर, ठीक है, ये आपका योगांतर विधि होता है। अंश प्लस हर अपान में अंश माइनस हर हो जाता है। तो अंश आपका क्या था? एक्स प्लस वाई था, हर आपका क्या था? एक्स माइनस वाई था और ये बराबर था आपका बीस प्लस नौ। तो ये दोनों तरफ़ आपका लागू होगा, जो योगांतर विधि लगाएँगे तो दोनों में लगेगा। तो ये क्या हो जाएगा? अंश हो जाएगा और प्लस में हर हो जाएगा, एक्स माइनस वाई हो जाएगा और अपान में क्या हो जाएगा? अंश माइनस हर, ठीक है, एक्स प्लस वाई और माइनस में एक्स माइनस वाई, अंश प्लस हर अपान में अंश माइनस हर हो गया। और सेम इधर भी यही होगा, अंश प्लस हर अपान में अंश और माइनस में हर। अब इसे हम सॉल्व करते हैं। देखिए वाई से आपका ये वाई कट रहा है, नीचे आपका एक्स से एक्स कट रहा है, ऊपर आपका क्या मिल गया? टू एक्स मिल गया, नीचे आपको क्या मिल गया? टू वाई मिल गया। Two x upon two y हो गया, इधर बीस और नौ आपका उनतीस हो गया, नीचे आपका बीस और नौ, बीस में से नौ जाएगा तो ग्यारह हो जाएगा, दो से दो कट गया, मतलब आपका जो एक्स और वाई बटे में आ रहा है, एक्स बटे वाई आपका क्या आ रहा है? उनतीस बटे ग्यारह। अब अनुपात ये जो बटे में है इसे हम अनुपात में अगर बदलें तो एक्स अनुपात वाई बराबर हमारा क्या मिल रहा है? उनतीस अनुपात ग्यारह मिल रहा है। तो ये आपको क्या मिल गया? दोनों संख्याओं का अंतर प्राप्त हो गया। और हमें ज्ञात क्या करना था? दोनों संख्याओं का अंतर ही ज्ञात करना था। तो ये हमारा क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उनतीस अनुपात ग्यारह, क्योंकि हमारी जो संख्या थी, पहली संख्या आपकी यक्स थी, पहली संख्या आपकी क्या थी? एक्स थी, और जो आपकी सेकंड संख्या थी वो क्या थी? वाई थी। और हमें इन्हीं दोनों संख्याओं में अनुपात ज्ञात करना था, तो एक्स अनुपात वाई हमें क्या मिल चुका है? उनतीस अनुपात ग्यारह मिल चुका है। यही हमारा एकदम से करेक्ट आंसर आपके क्वेश्चन का हो जाएगा। देखिएगा आपका जो ये क्वेश्चन है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण था, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। पहला आपका ऑप्शन आ रहा है उनतीस अनुपात ग्यारह, तो यही आपका हो जाएगा उनतीस अनुपात ग्यारह। यहाँ पे ग्यारह अनुपात उनतीस है, ये आप ध्यान दीजिएगा, आपको मिस्टेक नहीं करना है, बहुत ही ध्यान से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, देख लिया जाए अगला क्वेश्चन आपका क्या है। तो आपका अगला क्वेश्चन क्या है, देखिएगा पहला जो अभी आपको दिखाया क्वेश्चन, उसी के बाद ये आपका क्वेश्चन आ जाएगा, जो कि आपका Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2014 में ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। 2014 में ये क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। देखिए क्या है क्वेश्चन की ए तथा बी के वेतन का अनुपात क्या दिया है, ए और बी के वेतन का अनुपात जो दिया है नौ अनुपात चार का है। यदि ए का वेतन पंद्रह परसेंट बढ़ा दिया जाए तब दोनों का कुल वेतन इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपये हो जाता है, तो बी का वेतन क्या होगा हमें ज्ञात करना होगा। ए और बी के वेतन का अनुपात दिया गया है कितना, नौ और चार का। कह रहा है अगर ए के वेतन में हम पंद्रह परसेंट की वृद्धि कर दें तो दोनों के जो दोनों का कुल वेतन होगा, मतलब दोनों का जो योग हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, पचहत्तर इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपये हो जाएगा।
तो देखिए इनका अनुपात दिया है तो हम मान लेते हैं जो ए का वेतन है वो क्या है, नौ एक्स है, क्योंकि हमारा अनुपात में नौ अनुपात चार था तो हमारा ए का वेतन और बी का बी का वेतन जो अनुपात हम निकाल रहे हैं, अगर ए ए अनुपात बी का तो नौ अनुपात चार दिया है। तो हम अगर मान लें कि ए का जो वेतन है वो नौ एक्स है और जो बी का वेतन है वो क्या है, चार एक्स है। तो हम अगर इनका ए अनुपात बी निकालेंगे तो नौ अनुपात चार आ जाएगा। आप इस बात को समझ पा रहे होंगे। इसीलिए हमने क्या किया, यहाँ पे वेतन को नौ एक्स माना, ना कि एक्स और वाई माना। यहाँ पे क्योंकि हमें अनुपात दिया हुआ था तो इसलिए हमने नौ एक्स माना ए का वेतन और चार एक्स मान लिया बी का वेतन। अब देखिए क्या कह रहा है कि ए के वेतन में पंद्रह परसेंट की वृद्धि की जा रही है। नौ एक्स था आपका ए का वेतन, ए का वेतन क्या था नौ एक्स, और नौ एक्स में पंद्रह परसेंट की वृद्धि की जा रही है, इसमें मतलब क्या जुड़ जाएगा, पंद्रह परसेंट निकल के इसमें जुड़ जाएगा। नौ एक्स गुणे पंद्रह बटे सौ, ये आपका जुड़ जाएगा नौ एक्स में, ठीक है। क्या होगा, ये आपका जुड़ जाएगा नौ एक्स में। तो देखिए इतनी चीज़ें आपकी हो जाती हैं। हमें हमें क्या करना है, हमारा जो वेतन में वृद्धि हुआ ए का, वो क्या हो गया, नौ एक्स और प्लस में नौ एक्स गुणे पंद्रह बटे में सौ, इतना आपका वृद्धि के साथ हो गया। अब कह रहा है इनके जो ए के ए के वेतन में जो वृद्धि हुआ वो वृद्धि और बी का वेतन दोनों जोड़ करके इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपया हुआ। मतलब क्या हुआ, नौ एक्स और प्लस में आपका, सॉरी प्लस नहीं, इसका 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 प्लस नहीं होगा, हाँ चलिए ये ठीक है, ठीक है, नौ एक्स और प्लस में नौ एक्स गुणे पंद्रह बटे सौ हो जाएगा, प्लस में नौ एक्स गुणे पंद्रह बटे सौ। सबसे पहले तो चलिए इसे हम सॉल्व का गुणा कराएंगे नौ से तो क्या हो जाएगा, एक सौ पैंतीस हो जाएगा और ये यक्स हो जाएगा। तो टोटल जो आपका ये बढ़ा हुआ है, ए का जो है बढ़ा हुआ जितना मतलब पंद्रह परसेंट जो बढ़ा दिया गया था वो है आपका यहाँ पे पंद्रह परसेंट बढ़ा हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा आपका टोटल जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा यहाँ पे, ये बात हटाइए, यहाँ पे पंद्रह एक हज़ार पैंतीस एक्स बटे में सौ, ये आपका जो पंद्रह परसेंट बढ़ा दिया गया है उसके बाद का ये जो है आपका मानदेय जो ए का था वो हो गया। अब क्या कह रहा है, जो ए का बढ़ा हुआ वेतन था उसमें जो है हम बी के वेतन को जोड़ दें तो हमारा इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपया हो जाता है। कितना, इकहत्तर सौ पचहत्तर रुपया कब हो जाता है, बढ़ा हुआ जो था एक हज़ार पैंतीस एक्स बटे सौ था, इसमें जो हम बी का वेतन जोड़ दें और बी का वेतन हमें क्या पता है चार एक्स, तो ये हमारा हो जाता है इकहत्तर सौ पचहत्तर। इसे भी हम सॉल्व करते हैं तो नीचे आपका हंड्रेड हो जाएगा, ऊपर आपका क्या हो जाएगा एक हज़ार पैंतीस एक्स और ये हो जाएगा प्लस में चार सौ एक्स बराबर में हो जाएगा इकहत्तर सौ पचहत्तर बटे एक कर दे सकते हैं। अब इसको हम तिरछा गुणा करा देंगे तो जब हम तिरछा गुणा कराएंगे तो एक हज़ार पैंतीस और प्लस चार सौ क्या हो जाएगा, चौदह सौ पैंतीस एक्स हो जाएगा। चौदह सौ पैंतीस एक्स बराबर हो जाएगा इकहत्तर सौ पचहत्तर और गुणे में सौ हो जाएगा। हम देखिए एक्स की वैल्यू हमें निकालनी है तो क्या हो जाएगी, इकहत्तर सौ पचहत्तर गुणे सौ और बटे में हो जाएगा चौदह सौ पैंतीस। ये हो गया आपका चौदह सौ पैंतीस। अब जब आप इसे काटेंगे तो चौदह सौ पैंतीस का गुणा जब कराएंगे तो यहाँ पे पाँच आपको मिल जाएगा, इसका गुणा जब पाँच से कराएंगे तो आपको मिल जाएगा इकहत्तर सौ पचहत्तर और जो टोटल आपको मिल जाएगा वो मिल जाएगा पाँच सौ। मतलब जो एक्स की वैल्यू आएगी आपकी कितनी आ जाएगी, पाँच सौ रुपये आ जाएगी। हमसे देखिए एक्स की वैल्यू जब हमें मिल चुकी है, हमसे पूछा क्या गया था कि वी का जो वेतन होगा वो कितना होगा।
तो बी का वेतन हमारा क्या था? चार एक्स था और हमें पता है एक्स की वैल्यू कितना आया है, एक्स की वैल्यू आया है पाँच सौ, तो चार गुणे पाँच सौ मतलब दो हज़ार, मतलब हमारा कितना वैल्यू आ गया बी का, दो हज़ार रुपये हमारा जो बी का मानदेय है वो मिल जाएगा। तो बी का मानदेय हमें कितना मिल गया, दो हज़ार रुपये, और दो हज़ार रुपये हमारा कहाँ पे है, ए वाले ऑप्शन में, तो ए वाला ऑप्शन आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको ये भी क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न क्या है आपका, अगला प्रश्न है कि यदि पवन अकेले एक कार्य को तीस घंटे में, पवन अकेले एक कार्य को तीस घं-, तीस घंटे में और पंकज के साथ मिलकर के पंद्रह घंटे में कर सकता है, तो पंकज अकेले उस कार्य को कितने, कितने टाइम में कर पाएगा? देखते हैं कैसे लगेगा। देखिए कह रहा है कि जो पवन है वो अकेले एक कार्य को कितने दिन में, कितने टाइम में करता है, तीस घंटे में करता है, ठीक है, तीस घंटे में एक कार्य पूरा कर लेता है। तो अगर हम ये ज्ञात करना चाहें कि एक घंटे में कितना कार्य करेगा, तो एक घंटे में कितना कार्य करेगा, एक बटे तीस भाग करेगा, ठीक है, एक बटे तीस भाग करेगा कितने, एक घंटे में, एक घंटे में पवन, ठीक है, कितना काम करेगा, कितना, एक बटे तीस भाग करेगा, क्योंकि तीस घंटे में पूरा पूरा कार्य कर, कर ले रहा है, तो एक घंटे में आपका एक बटे तीस भाग कार्य करेगा। इतना आपको समझ में आ गया। कह रहा है कि पवन और पंकज दोनों साथ मिलकर के पंद्रह घंटे में कार्य करते थे, तो पवन पंद्रह घंटे में पूरा कर रहे हैं, तो अगर इन दोनों को मिला दिया जाए, मतलब पवन, पवन और पंकज दोनों मिलकर, दोनों मिलकर कितने टाइम में करते हैं काम, पंद्रह घंटे में, तो एक घंटे पंद्रह घंटे में करते हैं, तो एक घंटे में कितना काम करेंगे, एक घंटे में दोनों मिलकर कितना काम करेंगे, एक बटे पंद्रह भाग करेंगे, एक बटे पंद्रह भाग करेंगे। ये भी आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि भाई जब कोई तीस घंटे में कोई कार्य पूरा कर दे रहा है तो एक घंटे में कितना कार्य कर पाएगा, एक बटे तीस भाग ही कर पाएगा, क्योंकि जब तीस घंटे में पूरा करेगा तभी पूरा हो पाएगा, तो इसलिए एक बटे तीस भाग। इसी प्रकार से अगर पंद्रह घंटे में पूरा कर रहा था तो एक घंटे में एक बटा पंद्रह भाग ही पूरा कर पाएगा। इतना आपको आ गया होगा समझ में। अब देखिए कह रहा है कि पंकज उस कार्य को कितने दिन में, कितने टाइम में पूरा कर पाएगा, तो पंकज कितने टाइम में पूरा कर पाएगा, पंकज का एक घंटे का कार्य कितना हुआ, एक घंटे का कार्य कितना हुआ, दोनों जितना मिलकर के जितने टाइम में करते थे उतने में से जो पवन का अगर हम निकाल दें तो पंकज का कार्य हमें पता लग जाएगा कि कितने टाइम में, मतलब कितना भाग वो एक घंटे में कर सकता है। क्योंकि जब दोनों मिल करके एक बटे पंद्रह भाग कर पा रहे हैं और केवल पवन आपका एक बटा तीस भाग कर पा रहा है, तो जब दोनों में से एक को घटा देंगे तो हमारा एक जो बचेगा उसका मिल जाएगा। तो पवन तो कर ही रहा है अकेले, बचा पंकज, तो हम पवन और पंकज दोनों में से पंकज का जो पवन का है घटा देंगे तो हमें पंकज का मिल जाएगा। मतलब पंकज का पंकज का एक घंटे का काम, एक घंटे में कितना काम करेगा, ठीक है, एक घंटे का काम कितना आ जाएगा, दोनों का आ जाएगा, मतलब दोनों का जितना था एक बटे पंद्रह था, माइनस में क्या हो जाएगा, केवल और केवल पवन का, तो एक बटे तीस इसमें से माइनस हो जाएगा। तो दो, जब ये माइनस हम करेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, माइनस में जो हमारा यहाँ पे बच जाएगा वो क्या बच जाएगा स्टूडेंट्स, देखिए नीचे आपका पंद्रह और तीस तीस हो जाएगा और दो माइनस एक आपका क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, मतलब एक बटे तीस भाग। पंकज का कितना आया, पंकज का भी एक घंटे का काम कितना आया, एक बटे तीस भाग आ गया। अर्थात मतलब क्या हुआ, हमारा जो मतलब निकल के आया है वो क्या आ गया कि पंकज का जब एक घंटे में, एक घंटे में किसी काम को कितने एक बटे तीस भाग ही कर पाता है, तो जो तीस घंटा लगेगा उसको पूरा काम करने के लिए उसे भी कितना टाइम लगेगा, तीस घंटा लगेगा। देखिए ये मैंने आपको थोड़ा लॉन्ग में बताया और उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा, लेकिन अगर आपको नहीं समझ में आया है तो अब हम आपको शॉर्ट ट्रिक बताते हैं, बहुत ही आसान सा। देखिए क्या है, दिया हुआ है कि तीस घंटे में क्या है, अकेले कार्य कर रहा है, ठीक है, और पंद्रह घंटे में दोनों मिलकर के कार्य कर रहे हैं, तो ये आपका क्या हो जाएगा, अकेले कार्य कर रहा है इसे एक्स मान लेंगे, दोनों मिलकर के कार्य कर रहे हैं उसे हम वाई मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, सॉरी सॉरी सॉरी, देखिए पंकज जो दोनों मिलकर के कार्य कर रहे हैं उसको एक्स मान लेते हैं, या फिर कुछ भी आप मानना है आप कुछ भी मान लीजिए, और इसे हम वाई मान लें, चलिए ठीक है इसे मान लेते हैं वाई, या फिर आप कुछ भी मान लीजिए। आपका देखिए सॉल्व कैसे होगा, विधि क्या होता है, इसका विधि होता है X Y upon Y minus X. मतलब क्या है, जो दोनों मिलकर के कार्य करेंगे उसे हम एक्स मानेंगे और जो केवल एक मिलकर के कार्य करेगा उसे हम क्या कहेंगे, वाई मानेंगे। तो यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू क्या दी गई है, एक्स की वैल्यू दी गई है पंद्रह, क्योंकि दोनों मिलकर के पंद्रह में कर रहे थे। वाई की वैल्यू आपको तीस दी गई है और अपान में क्या हो जाएगा, तीस माइनस पंद्रह हो जाएगा। तो जब आप इसे काटेंगे तो नीचे आपका पंद्रह मिलेगा, तो पंद्रह गुणे तीस बटे पंद्रह मतलब पंद्रह से पंद्रह आपका कट जाएगा, बचेगा आपका टोटल आपका तीस बच जाएगा। तो यहाँ से तीस घंटा आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका था थोड़ा शॉर्ट विधि से, ऑप्शन नंबर ए आपका मिल रहा है तीस घंटा, तो तीस घंटा आपका ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। इसका क्या होता है short trick, X Y upon Y minus X, यही होता है आपका इसका शॉर्ट ट्रिक, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए क्या है, एक पुरुष और एक लड़के ने मिलकर पाँच दिन का कार्य किया। एक पुरुष था और एक लड़का, दोनों लोग मिल करके क्या करते हैं, पाँच दिन कार्य करते हैं और उन्हें कुल मिलाकर के एक हज़ार रुपये की मजदूरी प्राप्त होती है। दोनों को मिला करके कितना, एक हज़ार रुपये की मजदूरी प्राप्त होती है। अब पुरुष जो था लड़के की अपेक्षा तीन गुना कार्य कार्यकुशल था, तो लड़के की दैनिक मजदूरी क्या होगी। आप यहाँ पे एक बात समझिएगा, जो पुरुष है वो लड़के से तीन गुना ज़्यादा काम करता है। जैसे जब काम जो ज़्यादा करेगा भाई, जितना ज़्यादा काम करेगा उसका पैसा भी उतना ज़्यादा बनेगा। अगर लड़के का एक्स रुपया बन रहा है तो पुरुष का कितना बन रहा है, तीन गुना ज़्यादा बन रहा है, तीन एक्स बन रहा है। और लेकिन दोनों लोग मिल करके कितना कमा रहे हैं, एक हज़ार रुपये कमा रहे हैं, वो भी कितने, पाँच दिन में। जब पाँच दिन में पाँच दिन में एक हज़ार रुपया कमा रहे हैं तो एक दिन में कितना कमाएंगे, एक दिन में कितना कमाएंगे, एक हज़ार बटे पाँच कमाएंगे, मतलब आपका क्या हुआ, दो सौ रुपये, मतलब दो सौ रुपये एक दिन में कमा रहे हैं दोनों लोग मिल करके।
दोनों लोग मिलकर के कितना कमा रहे हैं? दो सौ रुपया कमा रहे हैं एक दिन में। अब देखिए दो सौ रुपया दोनों लोग एक दिन में कमा रहे हैं। अगर लड़का आपका एक्स काम कर रहा है तो पुरुष आपका कितना काम कर रहा है? थ्री एक्स कर रहा है, थ्री एक्स कर रहा है। और दोनों को अगर हम मिला दें तो हमारा एक दिन का कितना आएगा? दो सौ रुपया आएगा। मतलब जो लड़का हमारा है एक्स काम कर रहा है, जो पुरुष है आप वो थ्री एक्स काम कर रहा है। और अगर हम दोनों को काम को मिला दें तो हमारा कितना रुपया बन रहा है? दो सौ रुपये मिल रहा है। मतलब आपका क्या हुआ? Four x is equal to दो सौ। तो एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या हो जाएगी? पचास रुपये। मतलब पचास रुपये कमा रहे हैं एक्स। अब जब एक्स की वैल्यू हमारी पचास आ गई तो हमें पता लग जाएगा कि लड़का कितना कमा रहा है और जो पुरुष है वो कितना कमा रहा है। लड़का एक्स कमा रहा था, पुरुष थ्री एक्स कमा रहा था। एक्स की वैल्यू पचास आई है तो पचास रुपया लड़का कमा रहा है और जो पुरुष है आपका वो पुरुष कितना कमा रहा है? तीन गुणे पचास मतलब डेढ़ सौ रुपये कमा रहा है पुरुष। ये समझ में आ गई। अब हमें दैनिक मजदूरी मतलब रोज की मजदूरी चाहिए थी तो हमारी ये दैनिक मजदूरी ही है, क्योंकि अगर पाँच दिन का पूछ लेता तो लड़के का कितना हो जाता पाँच दिन का? पचास पच्चीस मतलब ढाई सौ रुपये हो जाता लड़के का पाँच दिन का, और जो पुरुष है पुरुष का अगर पूछ लेता पाँच दिन का तो पंद्रह गुणे पाँच मतलब आपका इसका भी हो जाता, ठीक है, साढ़े सात सौ रुपये के पास। तो ये आपका हो जाएगा दैनिक का। दैनिक का आपका कितना आया लड़के का? एक्स का कितना आया? पचास रुपये। हमें लड़के का ही ज्ञात करना था दैनिक मजदूरी तो हमारा कितना आ जाएगा? आंसर आ जाएगा पचास रुपये। देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था, आपके दिमाग पे बेस्ड था, क्योंकि देखिए ये क्वेश्चन तो आप अपने एकदम से दैनिक जीवन से लेकर के कर सकते हैं कि अगर दो लोग कार्य कर रहे हैं, पाँच दिन में अगर एक हज़ार रुपये हुआ उनका बना, तो एक दिन में उनका एक हज़ार बटे पाँच मतलब दो सौ रुपया ही बनेगा। अब दो लोग एक दिन में दो सौ रुपया तो मिल गया, दो सौ रुपया तो मिल गया, लेकिन उसमें दो लोग काम कर रहे हैं, एक लोग जो कर रहे हैं काम, अगर वो एक लोग एक्स कर रहे हैं तो दूसरे जो थे वो कितना ए उनसे तीन गुना ज़्यादा कर रहे हैं, मतलब इससे जो है तीन गुना ज़्यादा मतलब तीन एक्स हो जाएगा। अब दोनों लोग मिल करके काम कर रहे हैं तो एक्स प्लस एक्स तीन एक्स दोनों जुड़ जाएगा, दोनों लोग मिल करके कितना कमा रहे हैं दो सौ, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू मिल जाएगी और एक्स ही हमारा कितना था, लड़के की दैनिक मजदूरी थी, तो यहाँ से आपका आंसर क्या आ जाएगा, सी वाला आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको ये क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा और आंसर भी आपका आ गया होगा। देखिए अगर आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर पा रहे हैं तो आंसर हमें कमेंट में बताते रहिएगा। चलिए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए अगला प्रश्न क्या है, कह रहा है कि यदि ए बी तथा सी, ए बी और सी किसी कार्य को अकेले बारह दिन, पंद्रह दिन व अट्ठारह दिन में पूरा करते हैं। कितने दिन में? पंद्रह दिन, बारह दिन और अट्ठारह दिन, ठीक है, पंद्रह, बारह, पंद्रह और अट्ठारह दिन में पूरा करते हैं। तीनों मिलकर इस कार्य को करना चाहें तो कितने दिन में समाप्त कर पाएंगे। देखिए इसका एक शॉर्ट ट्रिक है, हम आपको बहुत ही आसान तरीके से बता रहे हैं, समझ लीजिएगा इसका शॉर्ट ट्रिक क्या होता है।
देखिए हम, देखिए इसमें तीन लोग दिए हुए हैं, हम मान लेते हैं जो पहला है वो एक्स है, दूसरा वाई है और तीसरा जेड है। तीनों का कार्य क्या है, अकेले अकेले का कार्य दिया है एक्स वाई जेड, और तीनों लोग इसे मिलकर के करना चाहते हैं तो इसका एक फार्मूला आपका क्या बनता है, ध्यान से देखिएगा, इसका फार्मूला बनता है X Y Z upon X Y Z upon X Y plus Y Z plus Z X, यही आपका इसका फार्मूला बनता है। तीनों लोग अलग-अलग जो कार्य कर रहे थे उनका जो कार्य का टाइम दिया हुआ था दिया हुआ था, और तीनों लोग जब मिल करके करेंगे तो ये आपका शॉर्ट ट्रिक का फार्मूला हो जाएगा। इसमें हम ऑप्शन को रखते जाएंगे, जो आंसर हमारा दिया हुआ है, जो जो वैल्यू दिया हुआ है रखते चले जाएंगे और हमारा आंसर आ जाएगा X Y Z upon X Y plus Y Z और प्लस में जेड एक्स। देखिए एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या दी गई है, एक्स की वैल्यू बारह, वाई की वैल्यू पंद्रह, जेड की वैल्यू अठारह, बटे में आपका एक्स वाई मतलब बारह गुणे पंद्रह प्लस में वाई जेड मतलब पंद्रह गुणे अट्ठारह और प्लस में जेड एक्स मतलब अट्ठारह गुणे बारह, ये दिया हुआ है। अब हम इसे सॉल्व करते हैं, ऊपर आपका क्या हो जाएगा पंद्रह गुणे बारह गुणे अट्ठारह, पंद्रह गुणे बारह गुणे अट्ठारह, ये आपका हो जाएगा जब आप इसे सॉल्व करेंगे बत्तीस सौ चालीस, ये हो जाएगा आपका बत्तीस सौ चालीस। नीचे जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका छः सौ छाछठ रुपया, क्या ओ सॉरी छः सौ छाछठ। तो ये आपको जब आप इसे जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, एक सौ अस्सी बटे सैंतीस मिलेगा, एक सौ अस्सी बटे सैंतीस मिलेगा और एक सौ अस्सी बटे सैंतीस यहाँ पे कहीं दिया नहीं है तो हम इसे इसी प्रकार से जो भिन्न मिश्र भिन्न के रूप में बदल देते हैं तो हमारा क्या आ जाएगा एक सौ अस्सी बटे सैंतीस। देखिए बटे में सैंतीस आपका कहाँ दिया है, यहाँ पे, मतलब नीचे कहीं पे भी सैंतीस नहीं दिया गया है, इसका मतलब ये तीनों गलत हैं और ये आपका राइट आंसर हो जाएगा चार सही बत्तीस बटे सैंतीस, यही आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए अगर तीनों लोग का अलग अलग काम दिया हुआ है, बारह पंद्रह या अट्ठारह कुछ भी दिया हुआ है, और तीनों लोग अगर एक साथ मिलकर के काम करना चाहें तो वो कितने दिन में समाप्त करेंगे, X Y Z upon X Y plus Y Z plus Z X दिन में, ठीक है। ये आपका एकदम से ऑप्शन राइट हो जाएगा डी वाला, और एकदम से करेक्ट आंसर आपका मिल जाएगा। आपको फार्मूला लगा देना है, शॉर्टकट विधि लगा देनी है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए क्या है, Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक रेलगाड़ी है 800 मीटर की और 400 मीटर लंबे 800 मीटर और 400 मीटर लंबे दो पुल हैं, ठीक है। दोनों पुल को क्रमशः क्या करता है, 100 सेकंड और 60 सेकंड में पार करता है। 100 सेकंड और साठ सेकंड में पार करता है। रेलगाड़ी की लंबाई क्या होगी? अब हम आपको एक चीज़ दिखाएंगे थोड़ा फिगर के माध्यम से। मान लेते हैं ये आपकी पुल है, ठीक है, ये आपका 800 मीटर का पुल है। अब 800 मीटर का पुल तो है और रेलगाड़ी यहाँ पे आ रही है, ये आपकी क्या है, सॉरी यहाँ पे देखिएगा थोड़ा रेलगाड़ी बना लीजिएगा आप। रेलगाड़ी का मतलब हुआ कि आपको समझा दें, ये कोई रेलगाड़ी है, ठीक है, ये रेलगाड़ी आपकी दी हुई है। अब ये रेलगाड़ी जो है 800 मीटर की पुल को कितने देर में पूरा करता है? 100 सेकंड में लेकर के पूरा फाइनल कर देता है। ये रेलगाड़ी ऐसे चली और जो 800 मीटर की ये दूरी है हमारी, इसको मात्र 100 सेकंड में पार कर देती है। इसी प्रकार से 400 मीटर का भी है कुछ, 400 मीटर को भी ऐसे कुछ कितने सेकंड में, 60 सेकंड में पार कर देती है। तो हमें इस रेलगाड़ी की लंबाई ज्ञात करनी है कि वो क्या होगी। रेलगाड़ी की हमें लंबाई ज्ञात करनी है कि क्या होगी। आपको एक फार्मूला पता होगा, चाल बराबर क्या होती है, दूरी बटे समय होता है। क्या होता है? चाल बराबर दूरी बटे समय होता है। दूरी यहाँ पे आपको क्या दी गई है, 800 मीटर और 400 मीटर लंबा पुल दिया गया है। अब पुल के साथ साथ रेलगाड़ी की भी लंबाई ली जाएगी, क्योंकि रेलगाड़ी जितनी लंबी होगी वो भी आपको लंबाई चाहिए ही चाहिए, क्योंकि भाई हमें दूरी संपूर्ण चाहिए, क्योंकि रेलगाड़ी के द्वारा ही तय की जा रही है दूरी, तो इसका मतलब रेलगाड़ी की भी कुछ दूरी होगी। तो पहली जो दूरी आपकी हो जाएगी, फिर यहाँ पर दूरी हो जाएगी, और दो पुल को क्रमशः मतलब इतने सेकंड में पार करती है। इसका मतलब क्या हुआ, जो आपकी दूरियाँ हैं, जो आपका यहाँ पे रेलगाड़ी है उसकी लंबाई जो है समान दी गई है, ठीक है, रेलगाड़ी की लंबाई समान दी गई है। इसका मतलब हम क्या करेंगे, यहाँ पे चाल बराबर दूरी बटा समय से लगा देंगे। देखिए पहला हम ले लेते हैं 800 मीटर वाला, तो 800 मीटर आपका पुल हो गया और कुछ आपको यल लंबाई का मान लेते हैं, रेलगाड़ी की लंबाई है वो यल लंबाई की रेलगाड़ी, इसको पूरा कितने में कितना टाइम लगता है जाने में, 100 सेकंड लगता है। कितना, 100 सेकंड लग जाता है। ये आपका हो गया। अब हम इधर वाला लेते हैं तो 400 मीटर की लंबाई थी, 400 मीटर लंबाई पुल थी और 100 जो एल लंबाई का आपका रेलगाड़ी था, मतलब 400 और प्लस में एल हो जाएगा। इतना दूरी इतना दूरी कितने समय में, 60 सेकंड में पूरा करता है। और ये दोनों क्या हो जाएँगे, आपस में बराबर हो जाएँगे, क्योंकि हमें रेलगाड़ी की लंबाई याद करनी है और दोनों में क्या होता है, बराबर है लंबाई एल रेलगाड़ी की। अब देखिए यहाँ से हम क्या करेंगे, 800 प्लस एल हो गया, यहाँ पे 400 प्लस एल हो गया, नीचे आपका दोनों सेम है, इसका हम गुणा करा देते हैं। यहाँ से ये आप काट सकते हैं। इसका जब आप गुणा कराएंगे, तिरछा गुणा आप जब कराएंगे तो यहाँ से क्या मिल जाएगा आपका, इधर मिल जाएगा 4800 और प्लस में सिक्स एल मिल जाएगा, ठीक है, ठीक है, सिक्स एल हो जाएगा और इधर आपका क्या हो जाएगा, चार हज़ार और प्लस में दस एल हो जाएगा। दस एल को इधर ले जाएंगे, चार हज़ार को इधर ले जाएंगे, तो दस में से छः चला जाएगा, ठीक है, दस माइनस छः एल बराबर क्या हो जाएगा, अड़तालीस सौ माइनस चार हज़ार। तो दस में से छः गया आपका, चार बचा, चार एल बराबर हो जाएगा आठ सौ, ठीक है, और यल बराबर क्या हो जाएगा दो सौ। मतलब यल की लंबाई आपकी कितनी आ गई, रेलगाड़ी की लंबाई आपकी कितनी आ गई, दो सौ मीटर आ गई। यल बराबर दो सौ मीटर। यहाँ से आपको मिल गया आंसर क्या, यल बराबर 200 मीटर, और यल हमारा क्या है, लंबाई है रेलगाड़ी की, तो यहाँ से हमारा एकदम से करेक्ट आंसर मिल जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको क्वेश्चन जरूर समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर।
अगला प्रश्न क्या है? Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2011 में पूछा जा चुका है। 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रही है। 230 मीटर लंबा प्लेटफॉर्म पार करने में वह कितना समय लेगा? देखिए 120 मीटर लंब 120 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी है, ये तो आपको पता ही है। और कितना लंबा प्लेटफॉर्म है? 230 मीटर। चाल आपको दिया गया है, समय याद करना है। अब आप एक बात ध्यान दीजिएगा, जो लंबाई आपकी प्लेटफार्म की है, प्लेटफार्म की लंबाई और रेलगाड़ी की लंबाई दोनों आपस में जुड़ जाएगी, तभी आपकी टोटल दूरी हो जाएगी कि कितने समय में तय कर रहा है। चाल आपको दिया गया है और आपको दूरी दोनों दिया गया है, ये दोनों आपस में जुड़ जाएगा, ठीक है। और हमें ज्ञात क्या करना है? समय। तो हमारा पता है चाल बराबर दूरी बटा समय होता है, चाल बराबर दूरी बटा समय होता है। समय हमें ज्ञात करना है तो समय बराबर क्या हो जाएगा? दूरी बटे चाल हो जाएगा। दूरी आपको ये दोनों जोड़ दिया जाएगा, चाल आपको यहाँ पे दिया गया है, लेकिन आपको एक बात ध्यान देनी है, यहाँ पे दोनों मीटर में है, यहाँ पे आपका किलोमीटर प्रति घंटा है। तो आपको क्या करना है, चाल को आपको मीटर प्रति सेकंड में बदलना होगा। तो v बराबर हमारा क्या है, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा, और किलोमीटर से मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करना पड़ता है। तो अट्ठारह पंचे क्या हो जाएगा, नब्बे, तो यहाँ से आपका आ जाएगा पच्चीस मीटर प्रति सेकंड। मतलब आपको चाल भी क्या मिल गई, v बराबर मिल गई पच्चीस मीटर प्रति सेकंड, वो हमारा मीटर में। और जो हमारा दूरी है, हम टोटल दूरी निकाल लेते हैं, d कितना हो जाएगा, 120 प्लस 230। अब हमें दोनों चीज़ मिल चुकी है, हम टाइम निकाल लेते हैं। तो t बराबर हमारा क्या हो जाएगा, t बराबर d बाई वी. डी हमारा क्या है, 120 प्लस 230 और बटे में हमारा जो v है वो 25 हो जाएगा। 130 और 220 हमारा क्या हो जाएगा, 350। क्या हो जाएगा, 350। तो t बराबर हमारा हो जाएगा 350 और बटे में 25, ये हो गया। 25 से हम इसे को काटते हैं तो हमारे पास क्या मिल जाएगा, 14 मिल जाएगा, 14। और ये हमारा देखिए किसमें था, v हमारा था, अभी b हमने क्या क्या निकाला था, 25 मीटर प्रति सेकंड, तो प्रति सेकंड था, तो t हमारा क्या आ जाएगा, सेकंड में आ जाएगा। तो यहाँ से हमारा राइट आंसर जो मिलेगा वो क्या मिल जाएगा, 14 सेकंड। 14 सेकंड हमारा एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है। अगला क्वेश्चन है Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2010 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन क्या है, समांतर माध्य का। देखिए समांतर माध्य दिया गया है, क्या क्या दिया गया है, दिया गया है कि चार नौ ग्यारह, चार नौ ग्यारह और चौदह का समांतर माध्य दस है, तो यक्स का मान हमें ज्ञात करना है। समांतर माध्य आपको पता है इसमें कितने अंक दिए गए हैं, एक दो तीन चार पाँच, कितने अंक दिए गए हैं, पाँच अंक, ठीक है, पाँच अंक हमें दिए गए हैं। तो हम क्या करते हैं, समांतर माध्य कैसे निकालते हैं, जितने अंक दिए होंगे उनको आपस में जोड़ लेंगे और बटे में जितना अंक हो जाएगा वो लिख दिया जाएगा। मतलब क्या हुआ, चार प्लस नौ प्लस ग्यारह प्लस एक्स प्लस चौदह और बटे में आपका कितना अंक है, पाँच अंक है, तो बटे पाँच कर देंगे। ये हमारा कितना दिया हुआ है दोनों, ये हमारा हो गया इधर समांतर माध्य और समांतर माध्य ये हो गया, और ये हमारा समांतर माध्य का मान इधर दिया है, तो हम इसको बराबर किसके कर देंगे, दस के बराबर कर देंगे। अब इसका हमारा देखिए तिरछा गुणा हो जाएगा, तिरछा गुणा हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, चार प्लस नौ क्या हो जाएगा, नौ चार तेरह, तेरह और प्लस ग्यारह ग्यारह प्लस चौदह, टोटल हो जाएगा आपका thirty eight. Thirty eight plus x is equal to आपको क्या मिल जाएगा, टेन इंटू फाइव, मतलब आपका जो नीचे फाइव था उसको इधर हम ले आए गुणे के रूप में। दस पच्चीस आपका क्या हो जाता है, पचास हो जाता है। तो x बराबर हमारा क्या हो जाएगा, पचास माइनस अड़तीस, और पचास में से जब अड़तीस जाएगा तो हमें क्या मिल जाएगा, बारह मिल जाएगा। मतलब जो x की वैल्यू हमें मिल गई वो क्या मिल गई, ट्वेल्व मिल गई, जो कि ऑप्शन नंबर डी दिया गया है। ऑप्शन नंबर बी आपका माइनस में है, गलत हो जाएगा। आंसर डी आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा। समांतर माध्य एकदम से आसान है, जितना अंक दिया हुआ हो उसको आपस में जोड़ लें और बटे में जितने अंक हों उसको हम कर देंगे, बस हमारा समांतर माध्य मिल जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कह रहा है दस प्राकृतिक समांतर, जो दस प्राकृतिक संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। माध्यिका ज्ञात करनी है दस प्राकृतिक संख्याओं की, तो हम सबसे पहले देखते हैं कितना संख्या है। एन हमारा क्या दिया गया है, दस दिया गया है। तो एन हमारा जब दस है तो पदों की संख्या हमारी एन है। एन हमारा क्या है, दस है। दस क्या होता है, सम होता है। सम होता है तो सम के लिए हमें माध्यिका पता है क्या होता है। सम के लिए जो माध्यिका हमारी होगी, अगर हम माध्यिका को यम लिख दें तो सम के लिए माध्यिका क्या होती है, एन बाई टूवें पद का मान, एन बाई टूवें पद का मान और प्लस में क्या होता है, एन बाई टू प्लस वनवें पद का मान, एन बाई टू प्लस वनवें पद का मान, ठीक है, और बटे में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब देखिए एन की वैल्यू हमें दस मिली है तो हमारा क्या हो जाएगा, दस बटे दस बटे दोवां पद, ठीक है, दस बटे दोवां पद का मान हो जाएगा और प्लस में क्या हो जाएगा, दस बटे दो प्लस वनवें पद का मान, ठीक है, और बटे में दो हो जाएगा। तो दस बटे दो का मतलब क्या हुआ, पांचवें पद का मान हो जाएगा, पांचवें पद का मान और प्लस में छठवें पद का मान और बटे में आपका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब देखिए दस प्राकृतिक संख्या है तो प्राकृतिक संख्या दस हम लिख लेते हैं, क्या हो जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, मतलब टोटल जो हुआ हमारा दस प्राकृतिक संख्या हो गया। अब हमारा माध्यिका निकालना है तो माध्यिका क्या हो जाएगा, N by two, N by two में पद का मान, मतलब एन हमारा दस था तो दस बटे दो पद का मान मतलब पाँचवें पद का मान। पाँचवें पे हमारा कौन सा अंक है, पाँच है, तो पाँचवें पद का मान हमारा पाँच हो गया, प्लस आ गया पाँच प्लस एकवें पद का मान मतलब छठवां पद, तो छठवां पद हमारा क्या है, छः है, और बटे में आपका दो हो जाएगा। ये आपको क्या मिल जाएगा, ग्यारह बटे दो, और ग्यारह बटे दो का मतलब क्या हुआ, पाँच दशमलव पाँच, तो पाँच दशमलव पाँच आपका क्या हो जाएगा, माध्यिका आ जाएगा। माध्यिका आपको क्या मिल जाएगा, पाँच दशमलव पाँच, जो कि ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए सम और विषम, ये चीज़ आपको ध्यान देना है। सम अगर आ जाता है तो अभी मैंने आपको बताया वही आपका हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया सम का। अब देखिए हम अगले ओर बढ़ते हैं। आपको ये भी याद याद रखना है कि प्राकृतिक संख्या है तो प्राकृतिक संख्या में एक दो तीन चार पाँच छः लेके दस आ गया। अगर यहीं पे कोई और अंक दिया होता है जैसे पच्चीस तीस पंद्रह अट्ठारह, अब इसमें अगर आपको तीसरा अंक ज्ञात करना है तो कौन सा, एक दो तीस, तीसरा पे जगह पे तो हम क्या रखेंगे, पंद्रह रखेंगे। जैसे मैंने पाँचवें की जगह पे पाँच रखा था क्योंकि हमारा पाँचवें की जगह पे पाँच ही आ रहा था। अगर हमारा तीसरा आ रहा है तो तीसरी की जगह पे अगर हमारा पंद्रह आ रहा है तो हम पंद्रह रखेंगे, ये बात है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। देखिए ये आपको करना है होमवर्क के तौर पे।
सेम वैसे ही क्वेश्चन है, प्रथम दस अभाज्य संख्याओं का जो है माध्यिका ज्ञात करना है, एन बराबर दस है तो हम सम वाला ही लगाएँगे जो कि अभी हमने आपको बताया है माध्यिका का फार्मूला। और अभाज्य संख्याओं का ज्ञात करना है तो आप इसे सॉल्व करिएगा, दस अभाज्य संख्या आपको पहले लिखना, लिख लेना है और जो अंक प्राप्त होगा उसी का हम मान रख देंगे, ठीक है। इसका आप हमें आंसर कमेंट में अवश्य बताइएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आपका ये चार्ट पे बेस्ड है तो मैं आपको इसे एक सॉल्व के माध्यम से समझाऊँगा, समझिएगा ध्यान से। Polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2016 में पूछा जा चुका है। कह रहा है कि 60 लड़कों का भार जो है चार्ट के अनुसार दर्शाया गया है, इनकी माध्यिका क्या होगी। देखिए भार दिया गया है किलोग्राम में, लड़कों की संख्या भी दी गई है, इसका हम माध्यिका ज्ञात करते हैं। चलिए ज्ञात कर लेते हैं। देखिए माध्यिका कैसे ज्ञात होगा, पहले हम चार्ट बना लिए एक्स और एफ, मतलब एक्स आपका क्या है, एक्स यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, एक्स आपको दिया गया है भार, ठीक है, और जो लड़कों की संख्या है उसे एफ ले लिया गया। अब आप यहाँ पे देखिए यहाँ पे सी एफ निकालेंगे, सी एफ आपका क्या होता है, सी एफ आपका होता है, क्या होता है, सी एफ आपका यहाँ से हम निकाल लेंगे माध्यिका, ठीक है। माध्यिका के लिए सबसे पहले हम एन निकालते हैं, मतलब कैपिटल एन जो होता है हमारा, जिसको हम अभी स्मॉल एन रखे थे ना एन बाई टू, इसलिए हम यहाँ पे एन निकालते हैं। एन कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पे भार दिया गया है सबका, क्या दिया गया है, भार सबका दिया गया है, यहाँ पे लड़कों की संख्या दी गई है। तो देखिए जो एफ होता है, सी एफ हमारा कैसे निकलता है, सी एफ निकालने के लिए आप क्या करेंगे, सबसे पहला आप यहाँ पे ऊपर वाला अंक रखेंगे, इसी के बाद आप नीचे ऐसे जोड़ते हुए चले जाएँगे, जो जो वैल्यू आती जाएगी उसे आप जोड़ते चले जाएँगे और आप इधर लिखते चले जाएँगे, यही आपका हो जाएगा। और जो आपको यहाँ पे लास्ट में मिलेगा वही आपका क्या मिल जाएगा, कैपिटल एन मिल जाएगा। अब इसका क्या काम है वो भी हम आपको अभी समझाएंगे। देखिए दस था तो हमने दस लिख दिया, दस और दस के बाद चौदह आ रहा है तो दस प्लस चौदह आपका चौबीस हो गया, चौबीस प्लस अट्ठारह आपका क्या हो गया, बयालीस हो गया, बयालीस में आपका बारह जुड़ जाएगा चौवन हो जाएगा, चौवन में आपका छः जुड़ जाएगा साठ हो जाएगा। कैपिटल एन आपका क्या आ गया, साठ आ गया। यहाँ से कैपिटल एन आपको क्या मिल गया, साठ मिल गया। अब देखिए यहाँ पे आपका जो साठ है वो क्या है, सम है, तो सम के लिए आपको पता है क्या होता है, एन बाई टू में पद का मान और प्लस में N by two plus one में पद का मान बटे टू। तो एन बाई टू मतलब साठ बटे दोवां पद आपका क्या हो जाएगा, तीसवां पद हो जाएगा, तीसवां पद और यहाँ पे क्या हो जाएगा, तीस प्लस एक इकतीसवां पद, तीसवां पद और इकतीसवां पद हमें ज्ञात करना है। अब यहाँ से आपको पता चलेगा कि हमें इसका क्या काम है। और यहाँ पे देखिए ये आपका क्या हो जाएगा, पद हो जाएगा, मतलब कितने पद हैं। देखिए तीसवां पद और इकतीसवां पद हमें ज्ञात करना है, दस में तो आएगा नहीं हमारा क्योंकि तीस ज्ञात करना है, दस के बाद चौबीस है, चौबीस पे भी हमारा नहीं आएगा क्योंकि चौबीस हमारा तीस के बाहर मतलब तीस से कम है। फिर देखिए बयालीस, बयालीस में आपका तीस सम्मिलित है क्योंकि बयालीस के पहले पहले आपका तीस आ जाता है, तो बयालीस वाला जो आपका है वो तीसवां पद इसी को लिया जाएगा। तो तीसवां पद हमारा क्या हो जाएगा, सबसे आगे बयालीस के सामने आपको चले जाना है एक्स में, तो तीसवां पद हमारा उनतालीस मिल रहा है।
अब इकतीसवां पद भी हमारा यही हो जाएगा क्योंकि बयालीस के बाद ही इकतीसवां है। अगर आपको यहाँ पे दिया होता ये तीस होता, ये इकतीस होता तो तीस का मान आपका ये हो जाता, इकतीस का मान ये हो जाता। लेकिन हमें बयालीस में ही तीस दिया है क्योंकि चौबीस हमारा हो नहीं सकता। तो चौबीस के बाद हमारा यहाँ पे बयालीस है तो बयालीस तक का ही हमारा इकतीस और तीस का पद है। मतलब तीसवां पद भी हमारा उनतालीस आएगा और इकतीसवां पद भी हमारा उनतालीस आ जाएगा। तो तीसवां पद भी उनतालीस आ गया, इकतालीस और दो इकतीसवां पद भी उनतालीस आ गया तो उनतालीस बटे उनतालीस उनतालीस प्लस उनतालीस बटे दो हो जाएगा तो दो बार उनतालीस है तो मतलब दो से भाग देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, एक बार उनतालीस आ जाएगा। तो इसका माध्यिका हमें क्या प्राप्त होगा, इसका माध्यिका हमें प्राप्त हो जाएगा थर्टी नाइन उनतालीस। ऑप्शन देखिए कहाँ पे आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी आ रहा है तो ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम से करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको जरूर समझ में आए होंगे, जो आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है इसका आंसर हमें कमेंट में अवश्य बताइएगा और ऐसे ही आपकी रिवीजन सीरीज चलती रहेगी, आपके लिए महत्वपूर्ण प्रश्न लाए जाएंगे। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में जरूर आया होगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।